इतना काम आ जाता है कि साथ साथ इतना stress आ जाता है और stress को कैसे मैनेज करना है ये हमें नहीं पता। तो अब stress मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी है? Because it helps you to live a healthy life. साथ ही साथ आप बहुत क्लियरली थिंक कर पाते हैं एंड आपके वर्क में भी प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी रहती है। सबसे पहला है अंडरस्टैंडिंग the BFSI industry का stress क्या है। इसका मतलब ये है कि इस इंडस्ट्री में ऐसा क्या चीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल होता है। आपके डेडलाइंस टाइट रहते हैं, आपका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स बदलता रहता है, फाइनेंशियल कॉम्प्लेक्सिटीज़ बहुत ज़्यादा रहते हैं और साथ ही साथ वॉलेटाइलिटी है इस मार्केट में। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉइंट नंबर टू की, which is mindfulness and meditation. अब ये क्यों हम करते हैं? Because ये आपके ओवरऑल stress, anxiety को रिलीज करता है, आपके फोकस को भी इम्प्रूव करता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। थर्ड पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट। अब हमें पता है कि हम कितने स्ट्रिक्ट और टाइट डेडलाइंस में काम करते हैं, साथ ही साथ हमें इतने सारे टास्क कंप्लीट करने होते हैं, तो इससे हमें करना क्यों है? टाइम मैनेजमेंट करने से क्या है, आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है और आपका जो stress है ये रिड्यूस होता है और अपने टाइम को बहुत ही एफिशिएंटली मैनेज कर सकते हो। अब आते हैं हमारे फोर्थ पॉइंट पे जो है फिजिकल एक्सरसाइज। अब ये क्यों ज़रूरी है? फिजिकल एक्सरसाइज आपके stress हार्मोन्स को कम करता है और आपके मेंटल रेजिलियंस यानी आपको मेंटली और स्ट्रॉन्ग, फिट एंड हेल्दी बनाता है to focus on your daily task and for you to achieve your goals. अब हमारा fifth point nutrition and lifestyle changes. इसका मतलब ये है कि आप क्या खाते हो, आपका न्यूट्रिएंट्स क्या जाता है और साथ ही साथ do you sleep well, do you have sufficient sleep. ये बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करता है आपके stress को भी और आपके कॉग्निटिव एबिलिटी को, यानी आप जितना सोचते हो, आपके इंटेलिजेंस कोशेंट को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करता है। अब आते हैं हमारे सिक्स्थ पॉइंट पे जो है इफेक्टिव कम्युनिकेशन। अब ये क्यों ज़रूरी है? अगर आप देखोगे तो वर्क प्लेस में बहुत ही ज़्यादा stress ज़्यादातर लोग इसलिए रहते हैं क्योंकि टीम में कोलैबोरेशन सही नहीं है, मिसकम्युनिकेशन है या कोई ऐसी कॉन्फ्लिक्ट है जिसको आपने रिजॉल्व ही नहीं किया। इस वजह से जो stress बिल्डअप होता है उससे आपकी प्रोडक्टिविटी ही नहीं बट आपके वर्क एनवायरनमेंट को भी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट फील होता है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर सेवन की, which is professional development and skill enhancement. इसका क्या मतलब है, क्यों ये ज़रूरी है? हमें पता है कि BFSI इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कंटिन्यूसली अडेप्ट और इवॉल्व होती है और इतने सारे चेंजेस रहते हैं because the market is volatile. तो ये कंसिडर करते हुए आपको कंटिन्यूसली अपने आप को स्किल अप करना है that so that you can stay ahead of the game. अब हम बात करेंगे पॉइंट नंबर एट की जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मेरा पर्सनल फेवरेट है, वो है वर्क लाइफ बैलेंस। अब हम इसके बारे में तो बहुत सुनते हैं, बहुत बात करते हैं, बट ये क्यों ज़रूरी है? बिकॉज कई बार क्या होता है कि हम इतना काम ले लेते हैं, हमें तब नहीं पता चलता है, बट लेटर हमें वो बर्नआउट फील होता है और फिर क्या होता है कि हमें आगे वो काम करने में इंटरेस्ट ही नहीं रहता। फिर ऐसे काम का क्या फ़ायदा जिसमें आपको धीरे धीरे इंटरेस्ट नहीं हो और आप डिसइंटरेस्टेड जोन में चले जाएँ।
इसी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपना वर्क और अपना पर्सनल लाइफ दोनों को बैलेंस करें। अब हम बात करेंगे पॉइंट नंबर नाइन की, which is team collaboration and support. तो ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमें पता है कि हम टीम्स में काम करने वाले हैं, तो जहाँ इफेक्टिव कम्युनिकेशन ज़रूरी है वहीं पर कैसे आप टीम के साथ काम करते हो, कैसे उनके साथ फीडबैक शेयर करते हो, कैसे आप फीडबैक एक्सेप्ट करते हो, इससे आप अपने stress को रिड्यूस भी कर सकते हो और वर्कलोड को भी मैनेज कर सकते हो। फाइनली पॉइंट नंबर टेन जो है क्राइसिस Preparation. क्या है क्राइसिस? मतलब कोई भी अनएक्सपेक्टेड ऐसा चैलेंजिंग या डिफिकल्ट सिचुएशन। अब ये क्यों आता है? बिकॉज हमें पता है कि इंडस्ट्री, ये मार्केट इतना वॉलेटाइल है कि कभी भी कोई भी ऐसा सिचुएशन आ सकता है। So you have to be prepared mentally कि कभी भी कोई भी अनसर्टेन, डिफिकल्ट, चैलेंजिंग सिचुएशन आ सकता है और इसको आप कैसे हैंडल करते हो ये आपकी टीम पर भी इफेक्ट होगा, आपकी कंपनी पर भी और आपके परफॉर्मेंस पर भी। तो अगर आप देखोगे, मैंने आपको दिया है टेन स्टेप कॉम्प्रिहेंसिव गाइड कि आप इस इंडस्ट्री में कहाँ कहाँ स्ट्रेसफुल फील कर सकते हो और आप कैसे उसको डील कर सकते हो, उसका स्ट्रैटेजी क्या है। अगर आप ये गाइड स्टेप बाय स्टेप अच्छे से फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप वर्क लाइफ बैलेंस भी एस्टैब्लिश कर सकते हो, stress भी मैनेज कर सकते हो, अपने आप को भी इंडिविजुअली स्किल अप कर सकते हो, टीम में भी काम कर सकते हो और आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सकते हो, जिससे आपका overall performance, work performance impact होगा और, और भी ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा and you can scale up in your career.